कभी-कभी आपके मन में यह प्रश्न उठते होंगे कि हम छोटे से बड़े कैसे हो जाते हैं, एक बीज से पौधा कैसे बनता है। मेरे मन में भी यह प्रश्न आता है। विज्ञान की भाषा में इसका उत्तर ढूंढने का प्रयास करते हैं। जिस बायोलॉजिकल प्रोसेस या जैविक प्रक्रिया के फलस्वरूप ये क्रियाएं संपन्न होती हैं, उन्हें हम कहते हैं कोशिका विभाजन या सेल डिवीजन। कोशिकाएं विभाजित होकर अधिक से अधिक कोशिकाओं का निर्माण करती हैं। विभाजित होने वाली कोशिकाओं में जो मातृकोशिका या जनक सेल होता है, उसे हम मातृकोशिका या मदर सेल भी कहते हैं। और विभाजित होकर जो नई कोशिकाएं या नई सेल्स बनती हैं, उन्हें हम डॉटर सेल्स या पुत्री कोशिकाएं कहते हैं। जीवाणु में भी आपने इस प्रकार विभाजित होकर नई कोशिका बनते हुए देखा है। सेल डिवीजन या कोशिका विभाजन से ही जीवों के शरीर में वृद्धि और विभाजन दोनों प्रकार की क्रियाएं होती हैं। कोशिका विभाजन के द्वारा ही जीवों में वृद्धि और विकास ये क्रियाएं होती हैं और साथ ही साथ घाव या वाउंड कहीं पे भी अगर कट जाए या फिर त्वचा में कहीं पर, अ, कटाव हो जाए या कोई घाव या कोई इंजरी हो जाए तो नया जो स्किन आता है फिर से उसका घाव भरने की जो प्रोसेस है वो भी इसी सेल डिवीजन या कोशिका विभाजन के ही फलस्वरूप होती है। प्रजनन क्रिया में भी कोशिका विभाजन की क्रिया आवश्यक होती है। हमारा शरीर कोशिकाओं से बना होता है। जिस प्रकार से हमारा जो भवन या मकान होता है, सबसे पहले ईंटों से हम निर्मित करते हैं। ईंट से दीवार बनता है, दीवार से कुछ कमरों का निर्माण होता है और इन कमरों को संगठित रूप से हम कह देते हैं भवन या बिल्डिंग। तो ये जो ईंट है वो इस भवन की छोटी इकाई है। बिल्कुल उसी प्रकार हमारा जो शरीर है वो सेल्स के समूह से या कोशिका से बनता है। कोशिकाएं आपस में इकट्ठे होकर टिश्यू का निर्माण करते हैं। टिश्यू या ऊतक अंग बनाते हैं, अंग से अंग तंत्र और अंग तंत्र से फिर एक शरीर या बॉडी का निर्माण होता है। तो इस प्रकार से कोशिकाएं जो हैं हमारे शरीर की रचनात्मक इकाई होती है।
1855 1885 में विरचाओ ने देखा ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला। जी हाँ, ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला, इसका अर्थ होता है comes from cells comes from cells, यानी कोशिकाओं से ही कोशिकाएं उत्पन्न हो रही हैं और जिन कोशिकाओं से नई कोशिकाएं उत्पन्न हो रही हैं उन्हें मातृ कोशिका और उत्पन्न होने वाली कोशिकाओं को डॉटर सेल्स या पुत्री कोशिकाएं कहा। हालांकि कोशिकाओं का जो अध्ययन है, कोशिकाओं पर खोज है, बहुत अधिक लंबा प्रोसेस है और एक लंबे समय के दौरान ये तथ्य सामने आए। 21 इसी कड़ी में 21 अप्रैल 1843 में जन्मे जर्मनी के एक वैज्ञानिक वॉल्डर फ्लेमिंग, कहीं कहीं पर इसे वॉल्टर फ्लेमिंग भी लिखा गया है और कहीं पर इसे वॉल्डर फ्लेमिंग भी लिखा गया है। तो वॉल्टर फ्लेमिंग जो फ्रैंको एशिया युद्ध में एक चिकित्सा विज्ञानी के रूप में कार्य कर रहे थे, उन्होंने विरचो या रिचार्डिया के पौधों में कोशिका विभाजन की प्रक्रिया को समझा और विभाजित होने वाली कोशिकाओं के केंद्रक में धागेनुमा संरचनाएं देखकर उन्होंने उस विभाजन को माइटोसिस डिवीजन, जी हाँ, माइटोसिस डिवीजन नाम दिया। जर्मन भाषा में माइटोसिस का अर्थ होता है धागा, इसीलिए उन्होंने उस विभाजन को माइटोसिस डिवीजन कहा। सैलामेंडर के पंखों और शल्कों को भी जैविक सामग्री के रूप में इन्होंने अपने प्रयोग में उपयोग किया। साथ ही साथ अधिकांश जीवों की कोशिकाओं के नाभिक या केंद्रक में धागे जैसी संरचना को पहचाना और इन धागे जैसी संरचना अर्थात रंगीन शरीर जिनका होता है उन संरचनाओं को क्रोमोसोम्स या गुणसूत्र कहा गया। बाद में 1888 में वॉल्डेयर नामक वैज्ञानिक ने इसे गुणसूत्र या क्रोमोसोम्स नाम दिया। अब हम आगे देखते हैं, फ्लेमिंग जो है एक अच्छे अन्वेषक और चिकित्सक तो थे ही, साथ ही साथ वे बहुत अच्छे इंसान भी थे। साप्ताहिक रूप से बेघर लोगों को खाना खिलाना, हर वर्ष अपने वेतन से 20% भाग जिनके पास आश्रय नहीं है उनके लिए खर्च किया करते थे और साथ ही साथ गरीब बच्चों को गणित और विज्ञान निःशुल्क पढ़ाया करते थे। तो हमें यह हमेशा याद रखना चाहिए कि हमें सफल इंसान तो बनना ही है, लेकिन एक सच्चा इंसान जिसमें इंसानियत होता है वो भी हमें हमेशा बनने के लिए तत्पर रहना चाहिए। 1882 में उन्होंने अपनी एक बुक में गुणसूत्र के बारे में बताया था कि समसूत्री विभाजन या माइटोसिस डिवीजन के फलस्वरूप बनने वाली जो डॉटर सेल्स या पुत्री कोशिकाएं होती हैं, उनमें गुणसूत्रों की संख्या जनकों के बराबर होती है। आइए देखते हैं कि विभाजन कितने प्रकार के होते हैं। सेल डिवीजन मुख्य रूप से थ्री टाइप्स के होते हैं। सर्वप्रथम असूत्री विभाजन। असूत्री विभाजन प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं, amoeba, protozoa, blue green algae में पाया जाता है, जिनमें केंद्रक लंबा होकर बढ़ना प्रारंभ कर देता है और कुछ समय पश्चात एक सेल दो सेल में बट जाता है। ये होता है असूत्री विभाजन। विभाजन का दूसरा प्रकार है समसूत्री विभाजन या माइटोसिस डिवीजन, जिसके बारे में हमने अभी अध्ययन किया। माइटोसिस डिवीजन जो है कायिक कोशिका में होता है और इसमें विभाजित होने वाली जो कोशिकाएं हैं उनकी संख्या मदर सेल से या मातृ कोशिका से लगभग समान होती है और इसी कारण से इसे हम समसूत्री विभाजन कहते हैं। और जो बनने वाली, नई बनने वाली डॉटर सेल्स होती हैं, उनमें गुणसूत्र की संख्या भी मातृकोशिका के बराबर होती है। जिस प्रकार मनुष्य में गुणसूत्र की संख्या 46 या 23 जोड़े, प्रायः याद रखेंगे कि हमारे बॉडी में बहुत सारे जो ऑर्गन्स हैं वो जोड़े में ही पाए जाते हैं, जैसे आइज, लंग्स, किडनी, हाथ, पैर, इंटरनल ऑर्गन, एक्सटर्नल ऑर्गन, बहुत सारे ऐसे ऑर्गन्स हैं। मोस्ट ऑफ द ऑर्गन हमारे पेयर्स में पाए जाते हैं। तो गुणसूत्र भी आपको पेयर्स में ही याद रखने हैं। तेईस जोड़े या तेईस इंटू टू फोर्टी सिक्स, या तो आप छियालीस गुणसूत्र कह सकते हैं या तेईस जोड़े गुणसूत्र भी कह सकते हैं। तो जो डॉटर सेल्स होंगी, जो पुत्री कोशिकाएं होंगी, उनमें भी छियालीस गुणसूत्र पाए जाएंगे और इसी समभाव के कारण से इस विभाजन को समसूत्री विभाजन कहते हैं। बराबर संख्या के कारण ही इसे समसूत्री विभाजन कहा जाता है।
हमारे शरीर की सोमैटिक कोशिका, जिसे हम कायिक कोशिकाएं भी कहते हैं, उनमें समसूत्री विभाजन पाया जाता है। माँ के गर्भ में पल रहे बच्चे के शरीर की कोशिकाएं भी समसूत्री विभाजन के द्वारा बड़ा आकार लेती हैं और धीरे-धीरे सब ऑर्गन्स बनते जाते हैं। एक भ्रूण से एक शिशु का निर्माण होता है। फैक्ट अबाउट डीएनए। डीएनए के बारे में कुछ जानकारियां हम देखते हैं जो आपको आगे की कक्षाओं के लिए भी याद रखना अनिवार्य है और आवश्यक भी। DNA means deoxyribose nucleic acid. Nucleic acid इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये न्यूक्लियस या केंद्रक में पाया जाता है। डीएनए पहली बार कार्ल्सबर्ग नामक वैज्ञानिक ने देखा और इसकी संरचना को वॉटसन और क्रिक, इन्होंने हर सेल्स में न्यूक्लियस में पाई जाने वाली रचना के रूप में बताया जो माता-पिता से बच्चों में स्थानांतरित होते हैं। डीएनए की खोज बायोकेमिस्ट फ्रेडरिक मिशर ने की और इसे समझने के लिए एक पीढ़ी लगभग वर्ष, लगभग 80 वर्ष का समय लगा, उससे भी कहीं अधिक। एटलीस्ट 100 इयर्स के बाद इस मिशन को कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के फ्रांस, फ्रांसिस क्रिक और जेम्स वॉटसन ने आगे बढ़ाया। अबाउट 1940 और 50 विल्किंस और रोजलिन फ्रैंकलिन, दो वैज्ञानिक विल्किंस और रोजलिन फ्रैंकलिन, इन्होंने डीएनए का चित्र लेने के लिए विशेष टेक्नोलॉजी एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी का उपयोग किया और उन्होंने डीएनए का ये जो आपको पिक दिख रहा है उसको लिया। 1953 में इन्हीं वॉटसन और क्रिक के द्वारा डीएनए को एक प्रकार की शुगर एस, फॉस्फेट पी और न्यूक्लिक एसिड अणुओं से बना जटिल पदार्थ बताया गया। आगे की कक्षाओं में आप न्यूक्लिक एसिड के बारे में और विस्तार से पिरिमिडिन और पायरिन नामक क्षारकों के बारे में भी अध्ययन करेंगे। वॉटसन क्रिक और मारिस विल्किंस को इसके लिए सर्वोच्च पुरस्कार, जो विश्व स्तरीय सर्वोच्च पुरस्कार है, जिसे हम नोबेल प्राइज या नोबेल पुरस्कार के नाम से भी जाना जानते हैं, उससे सम्मानित किया गया। याद रखेंगे, वॉटसन क्रिक और मारिस विल्किंस नाम के वैज्ञानिकों को संयुक्त रूप से इसके लिए नोबेल प्राइज दिया गया। तब तक रोजलिन फ्रैंकलिन नामक जो वैज्ञानिक थे हमारे, उनकी मृत्यु भी हो चुकी थी, जिन्होंने इस पर विस्तार से खोज प्रारंभ किया था।
खैर, जो गुणसूत्र या डीएनए है वो लक्षणों को माता-पिता से संतानों में ले जाते हैं। वे कौन से लक्षण हो सकते हैं? त्वचा का रंग हो सकता है, क्योंकि आप हमेशा सुनते हैं कि जब कोई बाहर से आपके घर मेहमान आते हैं तो आपको देखकर वो अनुमान लगाते हैं। कोई कहते हैं कि आपकी आंखें आपके पापा के जैसी हैं, किसी को लगता है कि आपके कान आपकी नानी के जैसे हैं, या फिर आपकी आवाज़ आपकी बुआ के जैसे हैं। तो इस प्रकार से लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना इसी डीएनए के कारण से ही संभव हो पाता है। और ये लक्षण मुख्य रूप से फॉर एग्जाम्पल के रूप में अगर मैं देना चाहूँ तो हो सकता है त्वचा का रंग, आँखों का रंग, लंबाई चौड़ाई भी हो सकती है, मसल्स की मजबूती हो सकती है, सीना कितने इंच का होगा, या भविष्य में कौन सी शारीरिक या मानसिक बीमारी के शिकार बच्चा हो सकता है। इसीलिए डॉक्टर के पास जब कोई भी डिसीज़ होता है और हम जाते हैं कि हमें इस प्रकार के लक्षण दिखाई दे रहे हैं, चाहे वो बीपी हो, चाहे डायबिटीज़ हो, चाहे वो ऑस्टियोपोरोसिस है, बोन्स से संबंधित हो, चाहे अस्थमा हो, तो डॉक्टर का पहला प्रश्न यह रहता है कि क्या आपके माता-पिता को या दादी-दादा को या आपके परिवार में पूर्व से यह बीमारी किसी को थी, क्योंकि हेरिडिटली या हेरिडिटी के रूप में हमें अच्छी चीज़ें तो प्राप्त होती ही हैं, साथ ही बीमारियां भी प्राप्त हो सकती हैं। तो इसके लिए हमें पहले से ही अलर्ट रहना चाहिए। यदि हमारे परिवार में किसी को कोई गंभीर बीमारी है तो हमें ऐसे एक्सरसाइज और योगाभ्यास निरंतर करने चाहिए। अपने खान-पान को इस तरह से संतुलित रखना चाहिए कि हम भविष्य में होने वाली इन बीमारियों से बच सकें। साथ ही साथ हमारा ब्लड का ग्रुप, ब्लड ग्रुप कौन सा होगा, यह भी डीएनए के द्वारा निर्धारित होता है। ब्लड ग्रुप भी फोर टाइप्स के होते हैं, या तो ए ब्लड ग्रुप या बी या ए बी या ओ। तो हम देख रहे हैं कि मोस्ट ऑफ द कैरेक्टर जो एक ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है वो उनके माता-पिता से ही उसको प्राप्त होता है। इसी कारण से ही तो जीवों की निरंतरता या अस्तित्व बना रहता है। आम की गुठली से आम का ही पौधा पैदा होता है, बेर से बेर ही बनता है, आम से बेर या बेर से नींबू कभी भी नहीं बनता है, क्योंकि डीएनए स्पेसिफिक कैरेक्टर या विशिष्ट लक्षणों को जनक से संतानों तक ले जाते हैं। लगभग सत्तर हजार वर्ष, हाँ ये एक फैक्ट आपको बता दूं कि सत्तर हजार वर्ष पुराना निएंडरथल मानव का भी डीएनए बरामद किया जा चुका है, जो स्वयं में एक रिकॉर्ड है। और हमारे वैज्ञानिकों ने उसके डीएनए का अध्ययन करके यह बता दिया कि यह कितना पुराना है। सोचिए, सत्तर हजार साल पुराना कंकाल, उसका भी हमने आयु पता, उसकी भी आयु हमने पता कर ली है। साथ ही साथ यदि डीएनए में कोई चेंजेस या विभिन्नता आती है तो नया ऑर्गेनिज्म या नई जाति बन जाती है। आप जब अपना स्वयं मानव की हिस्ट्री पढ़ते हैं तो सबसे पहले आप आदिम मानव, कपि के बारे में देखते हैं, गोरिल्ला टाइप के भी मनुष्य थे, लेकिन धीरे-धीरे उनके डीएनए में चेंजेस आते गए, विभिन्नताएं आती गई और आप और हम जैसे, पहले तो जो मनुष्य थे वो पूंछधारी थे या उनके शरीर पर बहुत बाल थे, लेकिन धीरे-धीरे चेंजेस डीएनए में आते गए और आज हम और आप सभ्य मानव की तरह इस पृथ्वी पर विद्यमान है। और ये चेंजेस अचानक से नहीं होते, इसमें हजारों वर्ष लगते हैं। तो इस डीएनए के संबंध में ये तो थे हमारे इंटरनेशनल साइंटिस्ट, लेकिन हमारा भारत भी डीएनए के बारे में खोज जो चल रहा है, रिसर्च जो चल रहा है, उसमें हमारा भारत भी अछूता नहीं है। हमें अपने भारतीय वैज्ञानिकों के बारे में भी कुछ जानकारी तो अवश्य होनी ही चाहिए। तो इसी तारतम्य में हमारे एक वैज्ञानिक है डॉक्टर हरगोविंद खुराना, बड़े ही फेमस साइंटिस्ट हैं, इंडियन साइंटिस्ट। इनका जन्म 9 जनवरी को रायपुर, हमारे आपके रायपुर नहीं, ये पाकिस्तान का रायपुर है। तो रायपुर जो अभी वर्तमान में पाकिस्तान का हिस्सा हो गया है, वहाँ पर 1922 में इनका जन्म हुआ था और डॉक्टर हरगोविंद खुराना को 1968 में नीरेनबर्ग नामक साइंटिस्ट मार्शल डब्ल्यू नीरेनबर्ग के साथ संयुक्त रूप से नोबेल प्राइज मिला था। तो विश्व स्तरीय नोबेल प्राइज प्राप्त करने वाले हमारे भारतीय वैज्ञानिक हरगोविंद खुराना और उनके मित्र नीरेनबर्ग ने खोज किया था कि जेनेटिक कोड की व्याख्या की थी और साथ ही साथ प्रोटीन संश्लेषण में इसका कार्य को उन्होंने डिफाइन किया था। ऐसे ही एक दूसरे वैज्ञानिक है लाल जी, लाल जी सिंह। ये विश्व के पहले कृत्रिम जीन के बारे में इन्होंने पता लगाया था। लालजी सिंह को डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, जिसके माध्यम से आजकल बहुत सारे अपराध को पुलिस बहुत ही सजगता से आसानी से पकड़ लेते हैं, अपराधी को पकड़ने में आ, सक्षम हो पा रहे हैं। तो वो जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है, क्योंकि हम जानते हैं कि जिस प्रकार से हमारा अंगूठे का निशान, थंब इम्प्रेशन, हर व्यक्ति का, चाहे कितने भी करोड़, 131 करोड़ या 140 करोड़ व्यक्ति हो, तो हर व्यक्ति का जो फिंगरप्रिंट है वो अपने आप में विशिष्ट होता है। किसी भी व्यक्ति का जो फिंगरप्रिंट है वो दूसरे से समान नहीं होता है। तो उसी प्रकार से हर व्यक्ति का डीएनए अपने आप में विशिष्ट होता है। और इसके बारे में लालजी सिंह ने बहुत अधिक अध्ययन किया है और उन, इसलिए उनको फादर ऑफ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के नाम से जाना जाता है। और ये उत्तर प्रदेश में जन्मे, जिन्होंने 1971 में बीएचयू बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से नर एवं मादा सांपों के बीच गुणसूत्री अंतर को जानने के लिए पीएचडी या डॉक्टरेट की उपाधि ग्रहण की। तो बड़ा ही आश्चर्यजनक है, इन्होंने सांपों पर अध्ययन किया। तो अनुमान लगाइए कि इन्होंने कितने सांपों से इनका वास्ता पड़ा होगा। तीसरी एक वैज्ञानिक है, भारतीय मूल के ही वैज्ञानिक यमुना कृष्णन, जिन्हें जो 15 अक्टूबर 2013 में जिन्हें शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार प्राप्त हुआ। ये एक केमिस्ट हैं और इनका जन्म मलप्पुरम जिले के केरल में हुआ था और अभी ये शिकागो यूनिवर्सिटी में केमिस्ट्री की प्रोफेसर है वर्तमान में, और विज्ञान व प्रौद्योगिकी के लिए ही इन्हें शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार प्राप्त हुआ था। और ये प्राप्त करने वाली यह तीसरी महिला है। तो हमारे भारत में भी गुणसूत्र डीएनए के विषय में निरंतर प्रयास जारी है और देखते हैं आगे आने वाले समय में हमारे वैज्ञानिक और कौन-कौन से नए इनोवेशंस इस विषय में कर पाते हैं। इसके बाद हम अध्ययन करेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या लैंगिक जनन, लैंगिक प्रजनन। अभी तक हमने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के विषय में विस्तार से अध्ययन किया। अब हम देखते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या लैंगिक प्रजनन। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, लैंगिक प्रजनन या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मेल गैमेट और फीमेल गैमेट या मेल रिप्रोडक्टिव सेल्स और फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल्स दोनों की आवश्यकता होती है और इन दोनों के संलयन से या फर्टिलाइजेशन से या निषेचन से एक कोशिका बनती है जिसे हम कहते हैं जाइगोट या युग्मनज।
जो मेल रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं उसे हम कहते हैं स्पर्म या शुक्राणु, और जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं उसे कहते हैं ओवम या अंडाणु। तो स्पर्म और ओवम दोनों के मेल से विभाजन के द्वारा भ्रूण बनता है और इसी भ्रूण से या स्पर्म और ओवम से जाइगोट बनता है और यह जाइगोट विभाजित होकर भ्रूण बनाता है और इसी भ्रूण से फिर नया जीव या नया व्यक्ति बनता है। तो हम थोड़ा विस्तार से देखते हैं ह्यूमन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन या मानव प्रजनन तंत्र को, क्योंकि यह आगे ट्वेल्थ में भी आपको डिटेल में पढ़ना है। और साथ ही साथ आपकी क्लास में इसका चित्र कभी-कभी ऐसा दिया जाता है कि चित्र दिया जाता है, उसका नामकरण करना होता है और पाँच नंबर का यह बड़ा क्वेश्चन आता है। कभी-कभी आपका डायग्राम बनाने का आता है, क्योंकि विज्ञान में चित्र बनाना अत्यंत ही अनिवार्य और आवश्यक है। तो चित्र को भी इसके ध्यान से देखेंगे और इसके कौन-कौन से नाम हैं उसको भी अच्छे से याद रखेंगे। तो सर्वप्रथम हम देखते हैं मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम या नर जनन तंत्र। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में वृषण एक जोड़ी या टेस्टिस, एपिडिडाइमिस, शुक्राणु नलिकाएं जिसे हम वास डिफरेंशिया या वासा डिफरेंशिया कहते हैं, मूत्रमार्ग या यूरेथ्रा, पेनिस लिंग और अंत है सहायक ग्रंथियां। तो इन छह के द्वारा ही ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम या मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम बना होता है। थोड़ा और डिटेल में इसको देखते हैं। सर्वप्रथम टेस्टिस जो है एक जोड़ी पाया जाता है और ओवेल या अंडाकार शेप में होता है। उदर गुहा से बाहर एक छोटी थैली जिसे अंडकोश कहते हैं इसमें स्थित रहता है और इसका टेम्परेचर बॉडी टेम्परेचर से टू या थ्री डिग्री कम होता है और यह जो टेम्परेचर है वो शुक्राणु या स्पर्म प्रोडक्शन उत्पादन के लिए, विकास के लिए सबसे उपयुक्त होता है। जो मेल सेक्स आर्गन है, मेल सेक्स हार्मोन्स टेस्टोस्टेरोन का सिक्रीशन करता है। इसे भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आता है कि मेल सेक्स हार्मोन्स कौन सा है, तो टेस्टोस्टेरोन आप याद रखेंगे। चौदह पंद्रह एज में स्पर्म का प्रोडक्शन, स्पर्म का उत्पादन या शुक्राणु का उत्पादन शुरू हो जाता है और लाइफ टाइम यह चलता रहता है। शुक्राणु जो है एक एकल कोशिका होती है छोटे आकार की और इसमें शुक्राणु में एक हेड या सिर होता है, इसका एक मध्य भाग होता है और एक टेल या पूंछ होता है जिसके माध्यम से यह चल, चलता है या मूव करने में ये हेल्प करता है। दूसरा है इपिडाइडेमिस, यह कुंडलित ट्यूब जैसी रचना है जो अस्थायी रूप से शुक्राणु को संग्रहण करती है। तीसरा है शुक्रवाहिनी, ये संकीर्ण वाहिनी है जो शुक्राणुओं को यूरेथ्रा तक पहुंचाता है। चौथा इसका ऑर्गन है, चौथा भाग है इसका यूरेथ्रा या मूत्रमार्ग या लॉन्ग ट्यूब होता है। पांचवा है लिंग या पेनिस, यह मांसपेशी अंग है जो स्पर्म को फीमेल तक पहुंचाता है। और छठवां इसमें कुछ एसेसरी ग्लैंड या सहायक ग्रंथियां होती है जिसके अंतर्गत सेमाइनल वेसाइकल जो शुक्राणु को पोषण प्रदान करता है, प्रोस्टेट ग्लैंड और काउपर्स ग्रंथियां जो दो की संख्या में होती हैं। और इनका विस्तार से अध्ययन आप कक्षा बारहवीं में करेंगे। अभी केवल इनके नाम याद रखिए और छोटा डिटेल इसका याद रखिए। उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं आपका female reproductive organ. Female reproductive organ में भी जो अंडाशय है वो एक जोड़ी पाया जाता है और वाइट कलर का गर्भाशय के किनारे पेट के निचले आधे भाग में यह पाया जाता है। और जो अंडाशय होता है वो female hormone, sex hormones estrogen और प्रोजेस्ट्रॉन, इसको याद रखेंगे कि मेल सेक्स हार्मोन्स टेस्टोस्टेरोन है और फीमेल हार्मोन जो फीमेल कैरेक्टर के लिए उत्तरदायी रहता है वो है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। 12-13 वर्ष की उम्र से 45 टू 50 इयर्स तक अंडाणु का निर्माण करने में यह सक्षम होता है। दूसरा इसका भाग है फेलोपियन नलिका या फेलोपियन ट्यूब। यह ट्यूब एक पतली नलिका के समान होता है और इसी ट्यूब में जाइगोट या युग्मनज बनता है। हमेशा यह प्रश्न आता है कि फर्टिलाइजेशन के पश्चात जाइगोट कहाँ पर बनता है, तो याद रखेंगे कि जाइगोट या युग्मनज फेलोपियन ट्यूब या फेलोपियन नलिका में ही निर्मित होता है। तीसरा और महत्वपूर्ण इसका आगे का भाग है जिसे हम यूट्रस या गर्भाशय या सामान्य बोलचाल की भाषा में बच्चादानी भी कहते हैं। यह थैलीनुमा एक संरचना होता है और इसी के भीतर युग्मनज 9 माह तक पूरा डेवलप होकर एक शिशु, विकसित शिशु बनाता है और इसमें शिशु के रूप में युग्मनज से वृद्धि और विकास होता है और सारे ऑर्गन्स, ब्रेन है, किडनी है, लंग्स है, लिवर्स है और हाथ पैर जो है ये सारे एक कोशिकी जो जाइगोट है उससे विकसित होकर एक शिशु का निर्माण हो पाता है। इसके बाद फोर्थ ऑर्गन है वेजाइना या योनि। शरीर के बाहर खुलती है ये और मेल से स्पर्म यहीं पर प्राप्त होता है या शुक्राणु प्राप्त करता है। इसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं फर्टिलाइजेशन। पुष्प में भी हमने इसका विस्तृत अध्ययन किया है कि फर्टिलाइजेशन या निषेचन क्या है। उसमें परागण के बाद होने वाली प्रोसेस निषेचन कहलाती है। लेकिन जन, जब मानव ह्यूमन बॉडी या जीवों की हम बात करें तो शुक्राणु लिंग के माध्यम से फीमेल के योनि में जमा हो जाते हैं और पूंछ की सहायता से गति करते हुए लाखों स्पर्म, लाखों शुक्राणु में से केवल कुछ ही शुक्राणु ओवम तक या अंडाणु तक पहुंच जाते हैं और शेष रास्ते में ही नष्ट हो जाते हैं या डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। इसके हेड पार्ट से ओवम में शुक्राणु प्रवेश करता है। शुक्राणु और अंडाणु के संलयन से ही जाइगोट बनता है और यह जाइगोट एकल कोशिका या सिंगल सेल का बना होता है और इस संलयन की प्रक्रिया को जिसमें शुक्राणु और अंडाणु मिलते हैं उसे ही हम निषेचन या फर्टिलाइजेशन कहते हैं। निषेचन की क्रिया जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कहाँ पर होता है, वो होता है फेलोपियन ट्यूब या फेलोपियन नलिका में। उसके बाद हम देखते हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, क्योंकि एकल कोशिकीय अंडाणु से अभी बहुत कुछ और डेवलप होना है तो हम ग्रोथ और डेवलपमेंट की बात करते हैं, वृद्धि और विकास। सबसे पहले ग्रोथ, ग्रोथ या वृद्धि। ग्रोथ एक नेचुरल प्रोसेस है जो बचपन से, शिशु अवस्था से हमारा वजन, लंबाई इसमें बढ़ता जाता है। ह्यूमन लाइफ की हम बात करें तो ग्रोथ के कुछ फेस हैं। सबसे पहले है इन्फेंट, शिशु के जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था है, इसमें वृद्धि या विकास तेजी से होता है और यह तेजी से वृद्धि होने वाली अवस्था है इन्फेंट अवस्था, जन्म से दो वर्ष तक। उसके बाद है चाइल्डहुड। चाइल्डहुड तीन से ग्यारह वर्ष तक की अवस्था है जिसमें शारीरिक बदलाव आते हैं। ग्यारह वर्ष की अवस्था के बाद तीसरी और प्रमुख अवस्था है एडोलसेंस या किशोरावस्था जिसे हम कहते हैं। किशोरावस्था 11 से 19 वर्ष तक की अवस्था है जिससे अरस्तु ने इसे तनाव और तूफान की अवस्था कहा है। इस उम्र में लड़के या लड़की में सेक्स हार्मोन टेस्टोस्टेरॉन, मेल में, लड़कों में, बॉयज़ में, और एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन फीमेल में उत्पन्न होने लगता है और इसके कारण से बहुत सारे फिजिकल चेंजेस आते हैं, शारीरिक बदलाव आते हैं और प्रजनन कोशिकाओं का रिप्रोडक्शन भी इसी अवस्था में, इसी स्टेज में शुरू हो जाता है। और बॉडी में कुछ इन हार्मोन्स के कारण से जो बदलाव देखने को मिलते हैं, दृष्टिगत होते हैं, उनमें है वजन और लंबाई में वृद्धि, साथ ही भूख अधिक लगना, चेस्ट और जांघों पर, बगल और प्रजनन अंगों पर बाल आने लगते हैं, साथ ही आवाज़ में भारीपन हो जाता है, आवाज़ मोटा हो जाता है और कई किशोरों में पिंपल्स या मुहासे फेस पर दिखने लगते हैं। साथ ही साथ 10 से 14 वर्ष की उम्र में गर्ल्स होती हैं, जो लड़कियां होती हैं, उसमें मेंस्ट्रुअल साइकिल या माहवारी या ऋतुस्रवण जिसको कहते हैं वह प्रारंभ होता है और 45 से 50 वर्ष की उम्र तक यह साइकिल या यह क्रिया चलती रहती है। यह एक स्वाभाविक शारीरिक क्रिया होती है और यह प्रक्रिया ही साइकिल के रूप में जो चल रही है वही एक प्रकार से एक जाइगोट निर्माण के लिए वातावरण तैयार करती है। निरंतर 24 से 30 दिनों तक एक परिपक्वन अंडाणु तैयार होता है, बनाती है और ये जो अंडाणु हालांकि बाय बर्थ मौजूद रहते हैं, लेकिन 10 से 14 वर्ष की उम्र में बनना प्रारंभ करते हैं। इस दौरान ब्लड, म्यूकस और यूट्रिन लिविंग सेल से बना फ्लूइड वेजाइनल ओपनिंग के द्वारा बाहर निकलता है, जो 2 से 7 दिन तक लगातार यह क्रिया होती है। अगर यह साइकिल नियमित रूप से आ रहा है, ऋतुस्रवण या मेंस्ट्रुअल साइकिल प्रति 24 से 30 दिनों की अवस्था में नियमित रूप से चल रहा है, तो वह लड़की या वह गर्ल पूर्ण रूप से शारीरिक रूप से स्वस्थ है। लेकिन यदि लड़की के शरीर में यह अनियमित रूप से चल रहा है या इरेगुलर है तो किसी गायनेकोलॉजिस्ट को दिखाने की आवश्यकता है। लड़की के शरीर में यह जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है ये एक प्रकार से गर्भाधान की तैयारी है और तनाव और चिंता से भी यह साइकिल प्रभावित होता है। लास्ट जो अवस्था है वयस्क अवस्था या ग्रोथ का जो अंतिम अवस्था है, जिसे हम वयस्क अवस्था या युवावस्था कहते हैं, यह विकसित अवस्था है, पूर्ण विकास और इसमें भावनात्मक स्थिरता आ जाती है। सोचने समझने की, चिंतन करने की, क्या सही है क्या गलत है, क्योंकि जो किशोरावस्था तनाव और तूफान की अवस्था इस यूं ही नहीं कहा जाता। उस समय किशोरों को समझ में नहीं आता। लोग सोचते हैं कि किशोर छोटे हैं और उनको लगता है कि हम बड़े हो गए हैं। तो वो जो क्रिटिकल या संक्रमण की अवस्था है, कहीं-कहीं पर उनको कहा जाता है कि आप छोटे हो और कहीं-कहीं पर उनको संज्ञा दी जाती है कि आप इतने बड़े हो गए हो और ये काम नहीं कर सकते। तो ये एक प्रकार के तनाव और तूफान की अवस्था वाकई में कहा जाता है। और इस समय धैर्य, धैर्यपन जो है वो उसकी कमी होती है, अधीरता होता है और बहुत सारे नए-नए प्रश्न मस्तिष्क में आते हैं, उनके जवाब चाहिए होते हैं। तो जो बड़े होते हैं घर के बड़े बुजुर्ग, उनको शांति से, क्योंकि चिड़चिड़ापन की भी अवस्था है और जो किशोर अवस्था है बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक भी है, वो चाहे तो बहुत सारा परिवर्तन कर सकते हैं, क्योंकि इसके बाद जो अवस्था आती है युवा अवस्था की आती है और युवा का उल्टा होता है वायु, वो तेज गति से चलने वाली एक अवस्था है। तो वायु जो है क्या नहीं कर सकता। तो पूर्ण विकास और भावनात्मक स्थिरता की अवस्था होती है युवावस्था। अब हम थोड़ा सा अध्ययन करते हैं भ्रूण विकास के बारे में, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के बारे में। पौधों में भी हमने देखा था कि जब फर्टिलाइजेशन होता है उसके बाद जो भ्रूण बनता है उसमें फल भी बनता है और बीज भी बनता है, और उसमें हमने स्यूडो फ्रूट या झूठे फल भी की संज्ञा दी थी सेब और नाशपाती को। तो आप एक बार रिवाइज करके देखें कि हमने पौधों में निषेचन के बाद क्या पढ़ा है। हम देखते हैं <clears throat> ह्यूमंस में तो मेल और फीमेल में जब स्पर्म और ओवम का संलयन होता है तो 24 घंटे के बाद जाइगोट या युग्मनज तेजी से और बार-बार विभाजित होकर, किसी किसी जीव में 4 घंटे या किसी में एक सप्ताह भी की अवस्था, अलग-अलग जीवों में यह जो पीरियड है या यह समय है अलग-अलग पाया जाता है। तो ह्यूमंस की हम जब बात करें तो निषेचन के पश्चात 24 घंटे में ही तेजी से और बार-बार विभाजित होकर कई कोशिकाओं की एक बॉल लाइक स्ट्रक्चर बनता है और उसी बॉल लाइक स्ट्रक्चर को हम कहते हैं भ्रूण। और भ्रूण से 280 दिन ये पूछा जाता है कि जिसे हम 9 मंथ या 9 माह कहते हैं। बच्चा जब भ्रूण से शिशु बनता है पूर्ण विकसित माता के गर्भ में, तो उसकी अवधि होती है या तो 40 सप्ताह या 280 दिन या 9 माह। बात सभी की एक ही है। एक पूर्ण स्वस्थ जो शिशु है वो इतने ही दिन में विकसित होता है। यह यूट्रस या गर्भाशय की नरम और मोटी दीवार में भ्रूण धंस जाता है और स्थिर हो जाता है और इस समय उसे पोषण गर्भाशय से या यूट्रस से ही प्राप्त होता है।